नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में 10 अक्टूबर से ट्रेनिंग लेंगे 1200 होमगार्ड। राज्य के विभिन्न जिलों से 1200 महिला एवं पुरुष होमगार्ड जवानों का प्रशिक्षण चार ट्रेनिंग सेंटरों पर होगा। यह प्रशिक्षण 10 अक्टूबर से 6 नवंबर तक चलेगा। Ranchi, लातेहार, गुमला, रामगढ़, जमशेदपुर, चाईबासा, बोकारो, देवघर, dumka, साहेबगंज, गोड्डा, पाकुड़ व जामताड़ा के 202 पुरुष व एक महिला होमगार्ड की ट्रेनिंग धुरवा स्थित केंद्रीय प्रशिक्षण संस्थान में होगी। वहीं खूंटी, गढ़वा, पलामू, लातेहार, जमशेदपुर, चाईबासा, सरायकेला, गिरिडीह व साहेबगंज के 400 पुरुष होमगार्ड का ट्रेनिंग क्षेत्रीय प्रशिक्षण केंद्र हजारीबाग में होगी। इसी तरह Ranchi, गुमला, सिमडेगा, लोहरदगा, हजारीबाग, रामगढ़, चतरा, कोडरमा, धनबाद व बोकारो के 400 पुरुष होमगार्ड की ट्रेनिंग dumka में होगी। इस संबंध में होमगार्ड मुख्यालय से संबंधित अधिकारियों को पत्र भेज दिया गया है। Jharkhand में तीन अक्टूबर से बारिश। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में कहा है कि तीन अक्टूबर को दक्षिण पश्चिमी, उत्तर तथा मध्य भागों में कहीं कहीं भारी बारिश हो सकती है। राज्य के दक्षिण पश्चिमी, उत्तर तथा मध्य भागों में कुछ जगहों पर तीन अक्टूबर को भारी बारिश की आशंका व्यक्त की गई। उस दिन Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ समेत कई जिलों में भारी वर्षा होगी। इस दौरान Ranchi का न्यूनतम तापमान इक्कीस और 22 डिग्री के बीच रहने का अनुमान है, जबकि अधिकतम तापमान 26 से 30 डिग्री के बीच रह सकता है। दो अक्टूबर को अधिकतम तापमान 28 डिग्री और तीन अक्टूबर को 26 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। हजारीबाग में बस व ट्रक में सीधी भिड़ंत, चार की मौत, उनतीस यात्री घायल। Jharkhand के हजारीबाग कटम सांडी मुख्य मार्ग पर कनौदा घाटी मोड़ पर रविवार को एक यात्री बस और ट्रक में भिड़ंत हो गई। यह हादसा इतना भीषण था कि मौके पर ही चार बस यात्रियों की मौत हो गई। वहीं उनतीस यात्री बुरी तरह जख्मी हो गए हैं। हादसे के बाद अफरा तफरी मच गई। स्थानीय लोगों ने घायलों को हजारीबाग सदर अस्पताल में भर्ती कराया। वहां इनका इलाज चल रहा है। बताया जा रहा है कि यह बस चतरा होते हुए बिहार के गया जिले से हजारीबाग आ रही थी। जानकारी के अनुसार मध्य रात्रि हजारीबाग और कटमसांडी मुख्य मार्ग पर कनौदा पाटी घाटी मोड़ के पास बस संख्या जीरो डी ग्यारह छब्बीस पंद्रह और ट्रक संख्या एन एल ओ एक ए सी चौरासी बहत्तर के बीच सीधी टक्कर हो गई है। रिम्स नर्स की परीक्षा के प्रमाण पत्रों की जांच 15 अक्टूबर को। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की ओर से आयोजित रिम्स में परिचारिका श्रेणी एक ग्रेड नर्स प्रतियोगिता परीक्षा के अल्प सूचीबद्ध अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जांच 15 अक्टूबर को की जाएगी। 26 अभ्यर्थियों को अल्प सूचीबद्ध कर प्रमाण पत्रों की जांच के लिए बुलाया गया है। परीक्षा नियंत्रक की ओर से कहा गया है कि Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के नामकुम स्थित कार्यालय में अभ्यर्थी जांच शुरू होने के एक घंटे पहले निश्चित रूप से पहुंच जाएंगे। जांच में उपस्थित नहीं होंगे अथवा वांछित प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं करेंगे, उन्हें अलग से समय नहीं दिया जा सकता।
साहेबगंज में खादी के अस्तित्व पर संकट। साहेबगंज स्थित जीरवाबाड़ी में संथाल परगना खादी ग्रामोद्योग केंद्र बदहाल है। केंद्र की चार एकड़ जमीन में दुकान और भवन तो है, पर छह माह से चरखे बंद है। पहले कोरोना काल में दिक्कत हुई, इसके बाद पिछले छह माह से गुड़ी नहीं आ रहा है। इस कारण तीस से पैंतीस महिलाएं काम नहीं कर पा रही। बता दें, संथाल परगना खादी ग्रामोद्योग समिति की पहल पर महिलाएं जीरवाबाड़ी स्थित कार्यालय में अंबर चरखे से पुरानी यानी रुई से धागा निकालती हैं। ये महिलाएं रोजाना सुबह 10 से 11 बजे पहुंचती है और शाम 4 से 5 बजे तक चरखा चलाती है। एक महिला महज कुछ घंटों में चरखा चलाकर 20 से 25 गुड़ी धागा तैयार कर लेती हैं। Jharkhand कांग्रेस की पसंद मल्लिकार्जुन खड़गे। राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस अध्यक्ष के शशि थरूर मैदान में टिके जरूर हैं, लेकिन Jharkhand के मतदाता उनसे दूर हैं। कांग्रेस की विभिन्न इकाइयों को मिलाकर Jharkhand में 320 डेलीगेट अध्यक्ष पद के लिए अपनी पसंद के उम्मीदवारों को वोट करेंगे। यहाँ शशि थरूर के पक्ष में मतदान होने की उम्मीद बहुत ही कम है। पार्टी की ओर से कुल 320 डेलीगेट्स मतदान करेंगे और इसमें से स्पष्ट तौर पर देखा जाए तो शशि थरूर के सीधे नियंत्रण में प्रोफेशनल कांग्रेस के कार्यकर्ता ही हैं। बड़ी बात तो यह है कि Jharkhand में प्रोफेशनल कांग्रेस की ओर से महज एक डेलीगेट है। इस प्रकार Jharkhand से उन्हें अपने विंग से भी बहुत वोट की उम्मीद नहीं होगी। सूत्रों की माने तो अध्यक्ष पद के लिए होने वाले चुनाव में Jharkhand कांग्रेस के 320 डेलीगेट्स में से थरूर के पक्ष में मामूली संख्या में वोट पड़ने की उम्मीद है। दुर्गा पूजा को लेकर Jharkhand में हाई अलर्ट। Jharkhand में दुर्गा पूजा और आने वाले त्योहारों को देखते हुए पुलिस मुख्यालय ने सुरक्षा की पुख्ता व्यवस्था करने के लिए Jharkhand के 24 जिलों में करीब ग्यारह हजार अतिरिक्त पुलिस बल प्रदान किए हैं। राजधानी Ranchi में सबसे ज़्यादा पुलिसकर्मियों की तैनाती की गई है। इसके साथ ही सभी जिलों की पुलिस को अलर्ट पर रखा गया है। बता दें, Jharkhand पुलिस मुख्यालय पर त्योहारों को लेकर पूरी तरह गंभीर है। मामलों को लेकर आईजी अभियान अमोल होमकर ने बताया है कि पुलिस मुख्यालय के स्तर से 24 जिलों में पर्व त्योहारों को देखते हुए ग्यारह हजार अतिरिक्त पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति की गई है। चार साल बाद पकड़े गए गुरु नानक स्कूल के शिक्षक के कातिल। Jharkhand पुलिस ने चार साल के लंबे वक्त के बाद आखिरकार Ranchi के केमिस्ट्री के टीचर शिव प्रसाद की हत्या की गुत्थी को सुलझा लिया है। पुलिस के मुताबिक बायोलॉजी टीचर श्वेता मालिनी ने ही केमिस्ट्री के टीचर शिव प्रसाद की हत्या की साजिश रची थी। चार साल के बाद खुली हत्या की गुत्थी सुलझी है। पुलिस जांच में ये बातें सामने आई है कि शिक्षिका श्वेता मालिनी ने अपने ही सहयोगी रहे केमिस्ट्री के शिक्षक शिव प्रसाद की हत्या सुपारी देकर करवा दी थी। Ranchi पुलिस ने मामले में चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है।
क्लिनिक से लौट रहे डॉक्टर की कार पर फायरिंग। शनिवार को रात बोकारो के जाने माने सर्जन डॉक्टर इरफान अंसारी पर जानलेवा हमला हुआ है। अपराधियों ने उनकी इनोवा गाड़ी पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी है। हालांकि इस घटना में कोई हताहत नहीं हुई, लेकिन चिकित्सक पर हुए ताबड़तोड़ फायरिंग के बाद इलाके में दहशत का माहौल है। घटना लगभग नौ बजे की है। बताया जा रहा है कि डॉक्टर इरफान अंसारी चास स्थित मुस्कान अस्पताल से अपनी इनोवा कार में सवार होकर चालक अब्दुल मन्ना के साथ अपने आवास जा रहे थे। इसी दौरान तेतुलिया के पास ब्रेकर में जैसे ही गाड़ी की रफ्तार धीमी हुई, सड़क के दोनों किनारे घात लगाकर बैठे दो अपराधियों में से दाहिने तरफ खड़े अपराधी ने इनोवा कार पर ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू कर दी। अपराधियों ने पहले चालक को निशाना बनाते हुए फायरिंग, उसके बाद अपराधी ने डॉक्टर को निशाना बनाकर वाहन पर फायरिंग की। जैक बोर्ड नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा दिसंबर और अप्रैल में। मैट्रिक व इंटरमीडिएट परीक्षा 2024 का पंजीयन फॉर्म एवं कक्षा नौ व ग्यारहवीं बोर्ड 2023 के विद्यार्थियों का परीक्षा फॉर्म 19 नवंबर तक जमा लिया जाएगा। नौवीं व ग्यारहवीं बोर्ड परीक्षा दो टर्म में ली जाएगी। इसमें प्रथम चरण की परीक्षा दिसंबर व दूसरे चरण की परीक्षा अप्रैल में होगी। परीक्षा में बहुवैकल्पिक, अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय व दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। परीक्षा के लिए जेसीईआरटी ने सिलेबस जारी कर दिया है। दोनों टर्म के प्राप्तांक के आधार पर फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। Jharkhand के कस्तूरबा गांधी विद्यालय में बाईस हजार सीटें खाली। राज्य के कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में बाईस हजार सीटें रिक्त हैं। जिलों द्वारा स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को दी गई जानकारी के अनुसार स्कूलों में कुल एक लाख छः हजार पाँच सौ पचहत्तर छात्राओं के नामांकन का प्रावधान है, जबकि वर्तमान में विद्यालयों में चौरासी हजार तीन सौ पंद्रह छात्राएं अध्ययनरत हैं। विद्यालयों में फिलहाल बाईस हजार दो सौ साठ सीटें रिक्त हैं। बता दें, बोकारो, गढ़वा, गुमला, सिमडेगा, रांची, गोड्डा व चतरा में पचहत्तर फीसदी से अधिक सीटें रिक्त हैं। इन जिलों के नामांकन प्रभारी को कारण बताओ नोटिस भी जारी करने का निर्देश दिया गया है। राज्य में कुल दो सौ तीन कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय हैं। इनमें कक्षा छः से बारहवीं तक की पढ़ाई होती है। राज्य में सबसे अधिक पंद्रह विद्यालय पश्चिमी सिंहभूम जिले में हैं। वहीं गढ़वा में चौदह, रांची में तेरह, गिरिडीह व पलामू में बारह बारह, dumka, हजारीबाग, चतरा व गुमला में दस दस विद्यालय हैं। दुकान में गैस फटने से लगी आग से रांची में तबाही। रांची के थड़पखना स्थित एक दुकान में रविवार की सुबह गैस सिलेंडर फटने से आग लग गई। घटना की सूचना पाकर पुलिस और फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया। समय रहते फायर ब्रिगेड की गाड़ी ने आग पर काबू पा लिया, नहीं तो कई दुकानें आग की चपेट में आकर पूरी तरह से जलकर राख हो जाती। पुलिस का कहना है कि दुकान में अवैध तरीके से सिलेंडर में गैस भरा जाता था। आग लगने की घटना कैसे हुई, इसका कारण अभी स्पष्ट नहीं हो पाया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.